इस वीडियो को देखने के बाद बहुत सारे ऑफलाइन टीचर और बहुत सारे यूट्यूबर ऑफेंड हो सकते हैं कि यार ये बंदा इतनी सारी बढ़िया बढ़िया चीजें इतनी आसानी से कैसे दे पा रहा है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं एक नहीं, दो नहीं, बल्कि टोटल तीन सरप्राइज मैं आपको देने वाला हूं। तो प्लीज यार वीडियो को एंड तक देखना ताकि आप एक भी सरप्राइज मिस ना करें। So hello everyone, this is your Gaurav भैया। यार बहुत सारे बच्चों के ना कमेंट आ रहे हैं कि भैया हमारी जो हाफ ईयरली एग्जाम्स है ना वो बहुत खराब गए हैं। बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि भैया हमें ना अंदर से पढ़ने का मन ही नहीं कर रहा, मोटिवेशन ही नहीं आ रहा है, उनका कॉन्फिडेंस बिल्कुल जमीन में चला गया है। वो किताब खोलते हैं ना तो बस इतना दिमाग खराब हो जाता है, ऐसा लगता है कि हम खुद को ना टॉर्चर कर रहे हैं, हमारा किताब है ना फाड़ के फेंकने का मन करता है। ऊपर से पेरेंट्स का प्रेशर अलग कि देख तेरे कजन के इतने अच्छे नंबर आए थे, पड़ोस वाले शर्मा जी के बेटे के देख कितने अच्छे नंबर आए थे, तू क्या कर रहा है। ये सब सुन के ना बच्चे का लिटरली दिमाग फटने को हो गया है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या है कि ये जो एक्चुअल प्रॉब्लम्स है ना इनकी कोई बात ही नहीं कर रहा कि बच्चा अभी करंट सिचुएशन में क्या फील कर रहा है। और तुम्हारी इस सिचुएशन को मेरे से बेटर ना कोई नहीं समझ सकता, क्योंकि जो जो चीजें तुम अभी फेस कर रहे हो ना ये सारी की सारी चीजें मैं ना कुछ साल पहले फेस कर चुका हूं। और उस टाइम तो यार मेरे को ना गाइड करने वाला कोई भैया भी नहीं था। कम से कम तुम्हारे पास मैं तो हूं जो तुम्हें टाइम टू टाइम गाइड करता हूं, तुम्हें टाइम टू टाइम मेंटोर करता हूं, तुम्हें अपनी लाइफ के डिसीजन लेने में हेल्प करता हूं, तुम्हें स्टडी मटेरियल देता हूं, तुम्हें स्ट्रेटजीज देता हूं, तुम्हें पढ़ाता हूं। और यार सोच के देखो ना, उस टाइम मेरे पास कोई गौरव भैया जैसा भैया भी नहीं था, लेकिन फिर भी मैं उस सिचुएशन से निकला, तो मेरे को पता है उस सिचुएशन से कैसे निकला जाता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको वही बताने वाला हूं कि अभी जो तुम्हारी करंट प्रॉब्लम्स है ना इनको तुम कैसे सही तरीके से फेस कर सकते हो। क्योंकि देखो यार अभी ना तुम्हारे छह महीने जा चुके हैं, मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता तुमने छह महीने में क्या किया है, लेकिन मेरे को यह फर्क पड़ता है कि तुम्हारे पास अभी कितना टाइम बचा हुआ है और तुम्हारे पास अभी ना पांच महीने हैं। अगर तुमने इन पांच महीने में अच्छे से मेहनत कर ली तो देखो यार तुम्हारी नैया पार लग जाएगी, लेकिन अगर तुम्हारा वही हाल रहा जो तुमने छह महीने में किया है वही सेम चीजें अभी करोगे तो यार फिर तो देखो तुम्हें ना भगवान भी नहीं बचा सकता। तो तुम्हें अभी क्या करना है, तुम्हें ना अगली बड़ी प्रॉब्लम पे फोकस करना है। ये जो हाफ ईयरली वाली प्रॉब्लम है ना वो हो चुकी, ठीक है, अब तुम कुछ नहीं कर सकते। तो अगली बड़ी प्रॉब्लम क्या है? अगली बड़ी प्रॉब्लम है आपके Pre-Boards. यस, जिसके अंदर आपका पूरा का पूरा सिलेबस पूछा जाएगा। हाफ ईयरली में तो आपका आधा सिलेबस आया था, Pre-Boards में तो पूरा सिलेबस आएगा। तो ये जो pre board नाम की बड़ी सी दीवार आपके सामने खड़ी है, इसका कोई प्लान बनाया आपने कि भाई मैं Pre-Boards को इस तरीके से टैकल करूंगा? कुछ सोचा है? नहीं सोचा होगा। मेरे को पता था हर बच्चे की यही प्रॉब्लम है कि वो अगली प्रॉब्लम पे फोकस नहीं करता, वो पिछली प्रॉब्लम के लिए ना रोता रहता है। तो Pre-Boards का जो प्लान है ना वो आपको अभी बनाना पड़ेगा। देखो अभी आपका ना हाफ ईयरली ताजा ताजा खत्म हुए हैं, तो अभी आपका ना कम से कम भी ना सिक्सटी परसेंट सिलेबस कंप्लीट हो जाना चाहिए। अगर आप ऐसे स्टूडेंट हो जिसका अभी तक सिक्सटी परसेंट सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ है ना, तो ये मान के चलो आप है ना नाइंटी परसेंट बच्चों से पीछे चल रहे हो। स्ट्रेट अवे सीधा सीधा बोल रहा हूं, आप खुद को अभी बैठे बैठे चेक कर सकते हो कि आप कहां स्टैंड करते हो। आप मेरे को ना जल्दी से कमेंट में बताओ कि अभी तक आपका कितना सिलेबस कंप्लीट हो गया है। अगर आपका सिक्सटी परसेंट सिलेबस कंप्लीट हो गया है तो आप एवरेज कैटेगरी में आते हो, अगर आपका सिक्सटी से कम है तो आप बिलो एवरेज में आते हो, आपको फिर मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि आप बहुत सारे बच्चों से पीछे चल रहे हो, ठीक है। और अगर आपका सिलेबस अस्सी परसेंट कंप्लीट हो गया है तो आप बहुत ही बढ़िया स्टूडेंट्स की कैटेगरी में आते हो, ठीक है। कम से कम आपका अभी 60% सिलेबस कंप्लीट हो जाना चाहिए था। और Pre-Boards में अच्छे नंबर लाने की जो तैयारी है ना, वो तुम्हें अभी से शुरू करनी पड़ेगी। और Pre-Boards में अच्छे नंबर लाने के लिए ना तुम्हें टोटल तीन चीजों की जरूरत है। सबसे पहले आपको अपना पूरा का पूरा जो सिलेबस है ना वो कंप्लीट करना है। दूसरा, आपको अपने पूरे सिलेबस की ना रिवीजन करनी है। और तीसरा, आपको अपने पूरे सिलेबस की प्रैक्टिस करनी है। और कमाल की बात यह है कि ये तीनों की तीनों जो चीजें हैं ना आपको मैं करवाने वाला हूं। यही थे हमारे आज के टोटल तीन सरप्राइज। सबसे पहले बात करते हैं कि आप सिलेबस कंप्लीट कैसे करोगे। तो आपके सिलेबस को कंप्लीट करवाने की जो जिम्मेवारी है ना वो आज से मेरी है। तो हमारा सबसे पहला सरप्राइज है हमारी नई वन शॉट सीरीज, जिसके अंदर मैं आपको ना साइंस के और मैथ के जो नए वन शॉट लेक्चर्स है ना वो मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूं। और देखो यार, मैं गारंटी देता हूं उन वन शॉट लेक्चर्स में ना मैं अपनी पूरी जी जान लगा दूंगा। मेरे को नहीं लगता उससे बढ़िया वन शॉट लेक्चर्स आपको पूरे यूट्यूब पे कहीं भी मिलेंगे। इतने बढ़िया वन शॉट लेक्चर्स मैं आपको कंप्लीटली फ्री में प्रोवाइड करने वाला हूं। और उन वन शॉट लेक्चर्स के थ्रू आप अपना पूरा जो pre board का सिलेबस है ना वो आप कंप्लीट कर सकते हो, और वो भी कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट। तो अगर आप ऐसे बच्चे हो जिसका सिलेबस अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है तो मैं आपको बोलूंगा जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लो, ताकि जब भी मैं अगला वन शॉट लेक्चर अपलोड करूं ना तो आपको पता चल जाए। देखो यार, Pre-Boards में अच्छे नंबर लाने के लिए ना सबसे पहले आपको अपना सिलेबस कंप्लीट करना पड़ेगा। अगर आपका सिलेबस ही कंप्लीट नहीं है तो आप Pre-Boards में अच्छे नंबर तो भूल ही जाओ, राइट। तो सबसे पहले आपको अपना सिलेबस कंप्लीट करना है, जो कि आप हमारी वन शॉट सीरीज से कंप्लीट कर सकते हो। ठीक है, ये हो गया हमारा पहला सरप्राइज जिसके अंदर आप अपना सिलेबस कंप्लीट करोगे। दूसरी चीज क्या थी, आपको अपने कंप्लीटेड सिलेबस की ना रिवीजन भी करनी है। देखो यार, सिलेबस कंप्लीट करना एक चीज होती है और उस कंप्लीटेड सिलेबस की रिवीजन करना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। तो अब रिवीजन कराने के लिए आता है हमारा सेकंड सरप्राइज, जिसके अंदर मैं आपको ना हर चैप्टर के जो नोट्स है वो मैं आपको कंप्लीटली फ्री में प्रोवाइड करने वाला हूं। आज तक मेरी ऐसी कोई भी वीडियो नहीं है जिसके ऊपर ये कमेंट ना आया हो कि सर प्लीज एसएसटी के बचे हुए चैप्टर की नोट्स अपलोड कर दो, प्लीज साइंस के बचे हुए चैप्टर की नोट्स अपलोड कर दो। तो गाइज, एसएसटी के और साइंस के जितने भी मेरे पेंडिंग नोट्स है ना, सारे के सारे मैं अब इस चैनल के ऊपर अपलोड करने वाला हूं। तो जब आपका वन शॉट सीरीज से पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाए उसके बाद क्या करना है, मेरे नोट्स के थ्रू आपको रिवीजन करनी है। ठीक है, एक तो होगी रिवीजन नोट्स के थ्रू। अब रिवीजन के लिए ना मैं एक और चीज अपलोड करूंगा जो कि होगी हमारी मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस की सीरीज, जिसके अंदर आपके पिछले साल के जितने भी मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है ना, जो हर साल पेपर में बार-बार पूछे जाते हैं, वो सारे के सारे क्वेश्चन मैं आपको इस चैनल पे प्रोवाइड करने वाला हूं, ताकि जब आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाए तो जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है वो खुद से आप सोल्व कर पाओ, ताकि आपको पता तो चले कि यार आपको आता कितना है। मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन करने से ना आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बूस्ट होगा, आपको लगेगा कि यार मेरे को तो काफी कुछ चीजें आती हैं, उससे फिर है ना आपका पढ़ने का मन करेगा। देखो क्या होता है ना, जब आप 10 क्वेश्चन सोल्व करते हो और उसमें से 8 या 9 क्वेश्चन आपको आते हैं ना, तो वो जो बचा हुआ क्वेश्चन है ना वो भी आपका पढ़ने का मन करता है। अगर आप 10 क्वेश्चन में से 2 क्वेश्चन कर पा रहे हो, 8 क्वेश्चन नहीं कर पा रहे ना, तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा ही नहीं, राइट। तो इसीलिए आपको जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस है वो करने बहुत जरूरी है, क्योंकि जो जो क्वेश्चन बार-बार इतने साल से रिपीट होते आ रहे हैं ना, बहुत ज्यादा चांसेस है कि वो इस साल भी आएंगे। तो ये जो हमारी मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस वाली सीरीज है ये आपको चैप्टर को रिवाइज करने में बहुत हेल्प करेगी। तो रिवीजन के लिए हम दो चीजें लेके आ रहे हैं, एक तो पेंडिंग चैप्टर के नोट्स और दूसरा मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस वाली सीरीज, ठीक है। तो इन दो चीजों से आपके पूरे सिलेबस की रिवीजन हो जाएगी। इसके बाद हमारा तीसरा सबसे बड़ा और सबसे मेन सरप्राइज आता है, जो कि इस वीडियो का सबसे बड़ा हाईलाइट था, जो कि आपको हेल्प करेगा आपकी प्रैक्टिस करने में। देखो यार, वन शॉट सीरीज से हमने सिलेबस कंप्लीट कर लिया, नोट्स और मोस्ट रिपीटेड वाली सीरीज से हमने रिवीजन कर ली। अब प्रैक्टिस करना भी तो बहुत जरूरी है ना। देखो यार, बिना प्रैक्टिस आप अच्छा स्कोर कर ही नहीं पाओगे। फाइनल एग्जाम्स में अच्छा परफॉर्म करने के लिए आपको प्रैक्टिस करना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना सिलेबस कंप्लीट करना। एक तरफ आपने सिलेबस कंप्लीट कर लिया और प्रैक्टिस नहीं की ना, आप अच्छा नंबर नहीं ला पाओगे। तो प्रैक्टिस करने के लिए हमारा सबसे बड़ा और तीसरा सरप्राइज आता है, जिसमें मैं एक बहुत ही लाइफ की सबसे बड़ी चीज लॉन्च करने जा रहा हूं। थोड़ा सा नर्वस हूं, थोड़ा सा वो वाली फीलिंग आ रही है जैसे आज मेरा एग्जाम है, क्योंकि यार आज है ना मेरे तीन महीने की मेहनत मैं आपको दिखाने वाला हूं। आपने देखा भी होगा पिछले तीन महीने से इस चैनल के ऊपर जो वीडियोस की फ्रीक्वेंसी वो थोड़ी सी कम हो गई थी। क्यों? क्योंकि मैं उस सरप्राइज पे वर्क कर रहा था। मेरे तीन महीने के ना खून पसीना मैंने एक कर दिया, दिल से, दिमाग से, मेहनत से। ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो मैंने इस सरप्राइज को बनाने में यूज ना की हो। एंड अब फाइनली मैं आपको अपने तीन महीने की खून पसीने की मेहनत मैं आपको दिखाने वाला हूं, जो कि है मेरी लाइफ की सबसे पहली book, that is maths sample paper. Yes, and चिंता मत करो, ये मैं आपको स्टैंडर्ड वाले दिखा रहा हूँ, बेसिक वाले भी मैंने बनाए हैं। मैंने अपने ढाई साल के एक्सपीरियंस में जितने भी मैथ के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपने इकट्ठे किए थे ना, सारे के सारे मैंने इसमें डाल दिए। इससे सस्ता सैंपल पेपर मार्केट में, इससे बढ़िया सैंपल पेपर मार्केट में मेरे को नहीं लगता आज के टाइम पे कोई अवेलेबल है। इससे सस्ता और इससे बेस्ट कुछ नहीं हो सकता। This is the one and only best and the most cheapest sample paper available in the market, that is Edukart math sample paper. और ये मैंने लिखा है, ठीक है, मैं किसी और का प्रमोट नहीं कर रहा। आप देख सकते हो ये इसका कवर है और कवर पे यहाँ पे नीचे आपके गौरव भैया का नाम लिखा हुआ है। मैं इस प्यारी सी बुक का ऑथर हूं एंड मैं छाती ठोके ये बोल सकता हूं कि इससे बढ़िया सैंपल पेपर आपको मार्केट में आज के टाइम नहीं मिल सकता। ऐसी एक भी चीज नहीं है जो हमने इस सैंपल पेपर में ना डाली हो। सैंपल पेपर में हमने माइंड मैप डाले हैं, सेल्फ इवेल्युएशन चार्ट डाला है, आपके शॉर्ट नोट्स डाले हैं, पिछले पांच साल के प्रीवियस ईयर पेपर डाल रखे हैं इसके अंदर, और वो भी कंप्लीटली सोल्ड, जिसमें आप है ना चेक कर पाओगे कि भाई जो एग्जामिनर है वो हर बार किस टाइप का पेपर बनाता है। देखो, जब आप पिछले पांच साल के पेपर कर लेते हो ना, तो आपको एग्जामिनर का ना माइंड के बारे में पता चलता है कि जो एग्जामिनर है वो किस चैप्टर में से किस टाइप के वो क्वेश्चन पूछता है, तो वो भी आपको इससे पता चल जाएगा। इसके साथ इसके अंदर है ना आपका जो सीबीएसई का जो ऑफिशियल सैंपल पेपर था, जो सीबीएसई ने इस साल रिलीज किया था, वो भी इसके अंदर कंप्लीट सॉल्यूशन के साथ है। साथ में आपको पता होगा सीबीएसई ने ना अभी ताजा ताजा आपका प्रैक्टिस पेपर रिलीज किया था, जिसको देख के ना बच्चे डर गए थे, राइट। बहुत सारे बच्चे मेरे से ना उसका सॉल्यूशन मांग रहे थे, तो वो प्रैक्टिस पेपर इसके अंदर अवेलेबल है और विद सॉल्यूशन अवेलेबल है, ठीक है। तो सीबीएसई का ऑफिशियल सैंपल पेपर और साथ में सीबीएसई का जो ऑफिशियल प्रैक्टिस पेपर है, दोनों इसके अंदर कंप्लीट डिटेल्ड सॉल्यूशन के साथ अवेलेबल है। और सिर्फ इतना ही नहीं, अभी तो और भी बहुत कुछ है इसके अंदर। जो सीबीएसई का बिल्कुल जो नया लेटेस्ट पैटर्न है ना, उसके ऊपर बेस्ड जो आपके नए सैंपल पेपर हैं वो भी इसके अंदर है, ताकि आप सीबीएसई के नए पैटर्न के हिसाब से प्रैक्टिस कर पाओ। अब है ना, बहुत सारे बच्चों के मन में ना एक डाउट होगा जो कि कोई क्लियर नहीं करता है, मैं क्लियर करता हूं। डाउट ये होता है बहुत सारे बच्चों को कि भैया हमने तो ऑलरेडी क्वेश्चन बैंक खरीद रखा है, तो क्या मेरे को ये सैंपल पेपर खरीदने की जरूरत है? देखो यार, क्वेश्चन बैंक का और सैंपल पेपर का दोनों का जो पर्पस है ना, वो दोनों का डिफरेंट होता है। क्वेश्चन बैंक के अंदर आपको जो क्वेश्चन मिलेंगे वो चैप्टर वाइज मिलते हैं, और सैंपल पेपर का पर्पस होता है आपको फाइनल एग्जाम के लिए तैयार करना, आपको टाइम मैनेजमेंट सिखाना। देखो, जब आप सैंपल पेपर को खुद से सोल्व करोगे ना, तो आपको पता लगेगा कि भाई क्या आप तीन घंटे के अंदर अपना पेपर जो है वो पूरा कर भी पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो। मान लो अगर आपने सैंपल पेपर नहीं किए और सीधा आप डायरेक्ट फाइनल पेपर में जाके बैठ गए, तो आपको तो आइडिया ही नहीं लगेगा, राइट, कि भाई मैं तीन घंटे में पेपर कर भी पा रहा हूं कि नहीं कर पा रहा हूं। तो ये जो टाइम मैनेजमेंट है ना, ये कौन सिखाएगा? ये सैंपल पेपर सिखाएंगे। तो आपको क्या करना है, pre board से पहले और फाइनल एग्जाम से पहले तो करना ही करना है, pre board से पहले आपको ना सैंपल पेपर करना स्टार्ट कर देना है। और सैंपल पेपर को सोल्व करने का जो तरीका है ना, वो भी मैं आपको बता देता हूं। आपको क्या करना है, अपना ना एक स्टडी टेबल बना लेना है, ठीक है। उसमें उस टेबल पे कुछ नहीं होना चाहिए, सिर्फ आपका एक फोन होना चाहिए, और फोन में भी क्या करना है, स्टॉप वॉच चला देनी है, ठीक है। तीन घंटे का टाइमर सेट कर देना फोन के अंदर, और आपको एक नोटबुक लेनी है, अपनी रफ नोटबुक ले ली, इसका कोई भी एक सैंपल पेपर निकाल लेना। जैसे फॉर एग्जांपल ये एट्थ सैंपल पेपर है, ठीक है। तो ये सैंपल पेपर खोल लिया, अपनी रफ नोटबुक में ये पूरा का पूरा सैंपल पेपर आपको सोल्व करना है, और इस तरीके से सोल्व करना है कि जैसे आप फाइनल पेपर में करोगे ना, बिल्कुल ऐसे सोचना कि आप फाइनल पेपर में बैठे हो और आपके पास तीन घंटे का टाइम है। और देखो, जब आप टाइमर लगाते हो ना, तो आपके दिमाग पे ना एक साइकोलॉजी इफेक्ट पड़ता है कि कहीं आप टाइमर को देख के पैनिक तो नहीं कर रहे। देखो क्या होता है ना, एग्जाम हॉल का माहौल और घर का माहौल में फर्क है, ठीक है। इसीलिए आपको क्या करना है, एग्जाम हॉल के माहौल की प्रैक्टिस पहले से ही शुरू कर देनी है, ठीक है। तो जब भी आप सैंपल पेपर सोल्व करो, इस तरीके से सोल्व करो कि आप फाइनल पेपर में बैठे हो, ठीक है। आपको तीन घंटे तक उठना नहीं है, अपने पास में बस एक वाटर बॉटल रखो और एक फोन में टाइमर लगा के रखो, और अगर आपको फोन से डिस्ट्रैक्शन होती है तो आप घड़ी भी यूज कर सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो ये सैंपल पेपर का पर्पस कंप्लीटली क्वेश्चन बैंक से डिफरेंट है। तो ऐसा नहीं है कि आपने क्वेश्चन बैंक ले लिया तो क्या आपको सैंपल पेपर लेना है, डेफिनेटली लेना है यार, क्योंकि देखो सैंपल पेपर की प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। दोनों का जो पर्पज है वो डिफरेंट है। क्वेश्चन बैंक अगर आपने ले रखा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप सैंपल पेपर नहीं ले सकते, सैंपल पेपर आपको जरूर करने चाहिए, क्योंकि जो टाइम मैनेजमेंट है ना, वो सिर्फ और सिर्फ आपको सैंपल पेपर समझाएगा। और फाइनल पेपर तो देखो यार हर बच्चे को देना ही है, राइट। वहां पे तो तीन घंटे का टाइमर होगा, और अगर आपने तीन घंटे के हिसाब से प्रैक्टिस नहीं कर रखी होगी ना, तो फाइनल पेपर में मान लो आपका पेपर लेंथ ही आ गया, तो आपने तो टाइम मैनेजमेंट की प्रैक्टिस कर ही नहीं रखी है, तो आपकी तो बैंड बज जाएगी, आपका तो पेपर छूट जाएगा, राइट। तो ये चीजें आपके साथ ना हो, इसलिए आपको क्या करना है, सैंपल पेपर डेफिनेटली परचेज करना है। और अगर आपका सिलेबस पूरा नहीं हुआ है ना, तो भी आप इस सैंपल पेपर को ले सकते हो, क्योंकि देखो अभी सिलेबस पूरा नहीं हुआ ना, आगे तो पूरा होगा तब तो काम आ जाएगा ना ये सैंपल पेपर, राइट। और मान के चलते कि आपका सिलेबस सिक्सटी परसेंट पूरा हो चुका है, तो आपके जितने भी चैप्टर पूरे हुए हैं उस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी इसके अंदर क्वेश्चन है, कम से कम उनको तो सोल्व करो, ताकि आपको ये तो पता चले कि भाई जितना आपका सिलेबस पूरा हुआ है उन चैप्टर में से आपको कितना आता है, राइट। तो आपको मैं बोलूंगा कि जल्दी से जाओ यार, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा इस सैंपल पेपर को परचेज करने का। मैं आपको प्राइस बता देता हूं, प्राइस मैंने अभी तक नहीं बताया। तो इस सैंपल पेपर पे आप देख सकते हो थ्री फोर्टी नाइन रुपीज लिखा हुआ है, ये इसका प्रिंट रेट है।
तो अगर आप इसको ऑफलाइन से परचेज करोगे तो ये आपको 349 का मिलेगा। लेकिन यार देखो अब तुम्हारा भैया इसका ऑथर है तो अब इतनी तो चलती है कि मैं डिस्काउंट करवा सकता हूँ। तो अगर आप इसको ऑफलाइन या किसी और यूट्यूबर के लिंक से लोगे ना तो ये आपको 349 का मिलेगा। लेकिन अगर आप मेरे डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से लोगे तो ये जो सैंपल पेपर है ये आपको टू सेवेंटी रुपीज़ का मिलेगा, यानी कि अस्सी रुपये कम, ठीक है। अगर आप ऑफलाइन से लोगे या किसी और यूट्यूबर से लोगे, देखो यार ऑथर की बात अलग होती है, ठीक है, ऑथर के पास एक्स्ट्रा डिस्काउंट होता है। तो अगर आप मेरे लिंक से लोगे तो ये जो सैंपल पेपर है ये आपको 270 का मिलेगा, कहीं और से लोगे तो आपको थोड़ा सा महंगा मिलेगा। तो मैं आपको बोलूंगा यार जल्दी से जाओ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से जल्दी से इस सैंपल पेपर को परचेज कर लो। इससे सस्ता और इससे बढ़िया सैंपल पेपर आपको नहीं मिलेगा। और दोनों टाइप के मैथ के सैंपल पेपर आपको मिल जाएंगे, चाहे स्टैंडर्ड हो चाहे बेसिक हो, दोनों का जो लिंक है ना वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। दोनों के दोनों जो है वो मैंने ही लिखे हैं। तो ये तो देखो यार मैथ का सैंपल पेपर था जो कि मैंने लिखा है, लेकिन अब फाइनल एग्जाम में सिर्फ मैथ का पेपर थोड़ी ना होगा, बाकी सब्जेक्ट का भी तो होगा, राइट। तो मैंने क्या किया, जो इंडिया के बेस्ट टीचर है ना, जो बेस्ट यूट्यूबर है, उनके साथ कोलैबोरेट करके जितने भी बाकी बचे हुए सब्जेक्ट्स है ना उनके भी जो सैंपल पेपर है वो रेडी करवा लिए हैं। चाहे आपके प्रशांत सर ने जैसे ये साइंस वाला सैंपल पेपर लिखा है, आपके दिगराज सर ने ये एसएसटी वाला सैंपल पेपर लिखा है, तो हर सब्जेक्ट के जो सैंपल पेपर हैं वो आपके रेडी हो चुके हैं ताकि आप अच्छे से तैयारी कर पाओ, ठीक है। तो इन सभी सैंपल पेपर को परचेज करने का जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर आप मेरे लिंक से परचेज करोगे तो आपको एट्टी रुपीज का डिस्काउंट मिलेगा, क्योंकि ऑथर वाला लिंक अलग होता है, ठीक है। तो अगर आप मेरे लिंक से परचेज करोगे तो आपको 80% तक का डिस्काउंट मिल जाएगा इन सभी सैंपल पेपर पे। और मेरे पास इंग्लिश का भी सैंपल पेपर है, हर सब्जेक्ट का मेरे पास सैंपल पेपर अवेलेबल है। तो अगर आप में से कोई बच्चा ऐसा है जिसको इनसाइड व्यू चाहिए, क्योंकि आपको पता है मैंने क्वेश्चन बैंक का भी एक डिटेल्ड रिव्यू अपलोड किया था जिसमें मैंने है ना पूरा का पूरा जो क्वेश्चन बैंक है वो आपको अंदर से दिखाया था। तो अगर आपको उसी सेम तरीके से इन सभी सैंपल पेपर का भी रिव्यू चाहिए तो मेरे को यार प्लीज कमेंट करके बता देना। मैं आपको ना इन सभी सैंपल पेपर का जो देख सकते हो आप, मेरे पास चारों के चारों सैंपल पेपर हैं। तो अगर आप चाहते हो कि मैं इन सभी सैंपल पेपर का डिटेल्ड रिव्यू अपलोड करूं तो आप मेरे को प्लीज कमेंट में बता देना। मैं इन सभी सब्जेक्ट्स के सैंपल पेपर का जो डिटेल्ड रिव्यू है वो मैं इस चैनल पे अपलोड कर दूंगा, जिसमें मैं आपको ना अंदर से दिखाऊंगा कि भाई ये जो सैंपल पेपर है ये अंदर से कैसे दिखते हैं, ठीक है। जितनी भी चीजें मैंने आपको बताई है क्या वो इसके अंदर सच में एग्जिस्ट करती है या मैं बस ऐसे ही बता रहा हूँ। तो अगर आप चाहते हो कि मैं इन सभी सैंपल पेपर का, सिर्फ मैथ क्या नहीं, चाहे एसएसटी हो, चाहे साइंस हो, चाहे इंग्लिश हो, हर सब्जेक्ट के अगर सैंपल पेपर का आप डिटेल्ड रिव्यू चाहते हो तो प्लीज मेरे को कमेंट करके जरूर बताना। अगर ज्यादा बच्चों की डिमांड आएगी तो मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है। होप करता हूं यार ये जो तीन मैंने आपको बड़े-बड़े सरप्राइज दिए हैं, चाहे वो वन शॉट सीरीज हो, चाहे वो नए नोट्स हो, चाहे वो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस वाली सीरीज हो, चाहे ये आपके सैंपल पेपर हो, सारे के सारे आपको अच्छे से पसंद आए होंगे। और देखो यार पिछले तीन महीने से ना मैं इन सैंपल पेपर को बनाने में लगा हुआ था एंड होप करता हूं आपको पसंद आएंगे ये सैंपल पेपर। बहुत जी जान से खून पसीना एक करके रातों की नींद उड़ा के मैंने ये सैंपल पेपर बनाए हैं। तो सपोर्ट जरूर करना और अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट को जरूर बताना कि गौरव भैया के ना नए सैंपल पेपर्स फाइनली आ चुके हैं, ठीक है। तो गाइज होप करता हूं सारी चीजें आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। अब यार देखो फाइनल पेपर बहुत पास आ रहे हैं और अभी अगर आपने पढ़ना शुरू नहीं किया ना तो बहुत लेट हो जाओगे।
तो मेरी जो वन शॉट सीरीज है, मेरे जो नए नोट्स हैं और मेरे जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस वाली सीरीज है और प्रैक्टिस करने के लिए सैंपल पेपर, तीनों की तैयारी स्टार्ट कर दो, ठीक है, ताकि हम फाइनल के अंदर जो हमारा 95% वाला जो टारगेट है, जो हमारा ड्रीम है, वो हम अचीव कर सके, ठीक है। तो होप करता हूं सारी चीजें आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। तो गाइज मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए good bye and have a nice day.